सो हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? I hope you guys are doing really good and very well. तो welcome to another episode of CobbleMon. तो लास्ट एपिसोड में आप लोगों ने देखा था कि मैंने charmender को कैसे ढूंढा था, कैसे पकड़ा था और उसके बाद charmender को अपग्रेड करके हमने चालीस पे कन्वर्ट कर दिया था। और वो वाला वीडियो अगर आपने मिस कर दिया तो मैं ऊपर आई बटन में लिंक दे दूंगा, आप जाके उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हो। तो इतना कुछ करने के बाद मेरा दिल अभी चाह रहा था कि मैं कोई रेयर या फिर एंशिएंट टाइप pokemon पकड़ूं। इसके लिए मैंने थोड़ा बहुत सर्च किया, इधर उधर ढूंढा, तो मैंने देखा कि मुझे एंशिएंट pokemon एकमात्र एंड सिटी या एंशिएंट सिटी इन जगहों में मिल सकता है। तो इसके लिए मैं एंशिएंट सिटी ढूंढने के लिए निकल पड़ा था और मुझे एक एंशिएंट सिटी के बारे में पता चल चुका है और हम उसी के ऊपर अभी खड़े हैं। तो हम यहीं से एंशिएंट सिटी में जाएंगे और कोशिश करेंगे कि एक एंशिएंट pokemon पकड़ने का। होपफुली मैं सक्सेसफुल हो जाऊं, पता नहीं, अब जाने पे पता चलेगा। चलिए charidar और मैं चलते हैं एंशिएंट सिटी में एंशिएंट pokemon को ढूंढने के लिए और आप भी हमारे साथ चलो, मजा तो बहुत जोर आने वाला है। तो हमको इस पहाड़ी से उतर के जाना है। इस पहाड़ी से उतरते हुए हमको नीचे केव है, केव से जाना है। तो हम इस पहाड़ी से पहले उतरते हैं। charidar होपफुली मेरे पीछे ही आ रहा है और एज यूजुअल चारों तरफ बस आपको पहले ही गासली दिखना स्टार्ट हो जाएगा, चाहे नेदर हो चाहे ओवरवर्ल्ड, हर जगह गासली ही गासली मिलता है। charidar जब मेरे साथ होता है ना तब मेरे को डर नहीं लगता, तब मुझे लगता है कि कौन है, कौन है जो मेरे को मारेगा, कोई नहीं है। वो चीज तो भूल ही गया मैं। मैंने कुछ एक्स्ट्रा बॉल्स भी बना लिए थे, जैसे कि ये वाला फ्रेंड बॉल। तो अगर इसमें आप pokemon को पकड़ते हो तो यह ऑलरेडी आपका फ्रेंड हो जाता है और 150 एक्सपी मिल जाता है फ्रेंडशिप का। और मैंने थोड़े वाटर बॉल भी बना लिए। तो चलो अब चलते हैं नीचे और एक्सप्लोर करते हैं एंशिएंट सिटी को। ये नीचे एंशिएंट सिटी दिख रहा है मुझे। ये जिंदगी में पहली बार मैं बिना खौफ के एंशिएंट सिटी में जाने वाला हूँ। क्या क्लच मारा तुम्हारे भाई ने यार। आते ही मेरे को ये कौन सा pokemon दिख गया, इसके पीछे का सिर का ये क्या है, ये ये नाम है इसका माउ, मा, माउली, क्या, क्या नाम है भाई इसको, नाम भी मेरे को स्पेल नहीं हो रहा मेरे से। कौन सा pokemon है पता नहीं। एक काम करते हैं, इसको पकड़ने की कोशिश करते हैं। Let's try to catch him. ठीक है, इसको मैं charidar से मैं नहीं लड़ाऊंगा। charidar वापस आओ, क्योंकि charidar अगर इससे लड़ेगा तो हो सकता है ये मर जाए। मैं इसको लड़ाऊंगा मिनन से। मिलन का इलेक्ट्रो बॉल इस पे यूज करूंगा, काफी सही डैमेज पड़ा इसको। इसके बाद फिर से इसके पार ए, ऊपर एक और इलेक्ट्रो बॉल का और 9% हेल्थ बचा है। अब मैं इसको कैच कर सकता हूँ, देखते हैं होपफुली पकड़ में आ जाए। अब ये कितना रेयर pokemon की कॉमन है मुझे पता नहीं, लेकिन देखते हैं, कोशिश करते हैं। नहीं, नहीं पकड़ में आया, एक और बार ट्राई करते हैं, होपफुली आ जाए। मैं एक्चुअली ग्रेट बॉल का इस्तेमाल कर सकता हूँ, लेकिन नहीं कर रहा क्योंकि ग्रेट बॉल मेरे को बचाना है। अगर दूसरे pokemon मिल गए तो मुझे उसको पकड़ना भी पड़ेगा। मुझे लगता है इसके ऊपर एक और अटैक करना चाहिए मुझे। नजल अटैक करता हूँ। हाँ, थोड़ा सा डैमेज हुआ इसको। अब मैं इसको फिर से एक बार कैच करने की कोशिश करता हूँ। भाई मेरे सारे ये वाले व्हाइट वाले बॉल खत्म हो गए, इस बार तो आजा भाई। अरे क्या pokemon है भाई, इसको मैं क्या ही अटैक करूं, ये तो मर जाएगा। मैं टूरस को निकालूंगा तब भी मरेगा ये। काम करता हूँ मैं टूरस से ही कराता हूँ इसको, एक लास्ट बार कैच करने का कोशिश करता हूँ मैं।
हो जा हो जा हो जा हो जा प्लीज। ओ हो गया। एक बात बोलूं, मेरे को ऐसा लगा कि इसने जैसे टूरिस्ट को अपने सामने में देखा ना, तो इसने सोचा कि चलो भाई इससे बिना लड़े इसके फटाफट से पोकेबॉल के अंदर चले जाते हैं, टूरिस्ट से खतरा है इसको। तो इसके लिए मेरे को ऐसा ही फील हुआ क्योंकि टूरिस्ट ने इसको अटैक भी नहीं किया, लेकिन जैसे टूरिस्ट बाहर आया तुरंत पोकेबॉल के अंदर चला गया। चलो इसको एक बार देखते हैं कौन सा pokemon है, क्या है। ये है steel and fairy type Pokemon. अच्छा जादू करता है, जादू वाला pokemon है ये। के अटैक्स भी काफी काफी सारे अटैक्स दिख रहे हैं मेरे को। तो मैंने इसके सारे जादू वाले अटैक्स हैं वो सारे रख लिए। मेरे को कमेंट में बताना कि ये कौन सा pokemon है, रेयर pokemon पकड़ा है कि कॉमन वाला ही पकड़ा लिया मैंने, तो मुझे बताना जरूर। मैं एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पे ना थोड़े टॉर्चेस प्लेस करता हूँ ताकि मुझे पता चले यहाँ पे, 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 ताकि मेरे को पता चलता रहे कि मैं कहाँ पे अपना ये प्लेस करके जा रहा हूँ। तो गाइज इससे घबराना नहीं है, ये शोर तो करता रहेगा, लेकिन आप सबको पता है कि गेम मेरा पीसफुल पे है तो इससे कोई डर नहीं है। क्या मतलब आपको पता नहीं रहेगा गेम मोड पीसफुल पे है। तो गाइज मेरा जो गेम मोड है वो पीसफुल पे है पहले से ही, एकदम शुरुआत से ही गेम मोड पीसफुल पे। आप लोगों ने शायद नोटिस नहीं किया। अब क्यों मैंने पीसफुल पे करा है, क्योंकि हमारे जो pokemon होते हैं वो मॉब्स को अटैक करते नहीं है। CobbleMon में pokemon के साथ मॉब से लड़ना या फिर सिर्फ मॉब्स के ऊपर टाइम वेस्ट करना मेरे को मतलब वर्दी नहीं लगा, तो इसके लिए CobbleMon का मजा लेने के लिए मॉब्स को मैंने ऑफ कर दिया, मतलब गेम मोड को मैंने पीसफुल करके रखा है। यहाँ पे जो चेस्ट मिलेंगे, चेस्ट से भी हम चीजें ले लेंगे। प्रोटेक्शन, अनब्रेकिंग लेगिंग्स, ये बुक्स लेने का कोई फायदा है नहीं। पोशन ऑफ रीजनरेशन, ये चीज अच्छी है। आर्मर भी सही है, ठीक है। कोयला ले लेते हैं, कोयला भी काम का है। ये कैटलिस्ट वगैरह, इसका तो कोई काम सेंस बनता नहीं है। अरे मेरे को डायमंड मिल गया यहाँ पे। डायमंड, डायमंड लेना है भाई, डायमंड लेना है, क्योंकि पता है डायमंड की कुछ चीजें बनती है। डायमंड जहां भी डायमंड दिखे ना, डायमंड ले लेना चाहिए। मेरे को बस दो ही pokemon दिखे अभी तक, दूसरे तीसरे pokemon नहीं दिख रहे हैं गास्टली के अलावा। अरे मेरे को एन्चेंटेड गोल्डन एप्पल मिल गया भाई, इसको तो लेके जाना पड़ेगा। थोड़े और ये मिल गए, ये, ये नेम टैग, नेम टैग का जरूरत तो है नहीं वैसे, लेकिन फिर भी ले लेते हैं, क्या फर्क पड़ता है। ओ इको शर्ट, भाई इको शर्ट से चीजें बनती है। और मेरे को यहाँ पे curse of vanishing, curse of binding वाला एक मिला है, जिसको मैं एकदम से नहीं लूंगा। वैसे मैं यहाँ पे लूटने तो नहीं आया हूँ, लेकिन मेरे को यहाँ पे लूट का ही सामान मिल रहा है बहुत ज्यादा, तो कोशिश कर रहा हूँ कि इसको अवॉइड करके मैं अपने लिए pokemon ही ढूंढूं। वो कौन है? छोटा सा स्पाइडर टाइप का कुछ है, वो भी नॉर्मल, अ, कॉमन pokemon ही है, उसको मैंने देखा है पहले भी। मेरे को एक डायमंड दिख रहा है, उधर एक गास्टली दिख रहा है, चारों तरफ बस गास्टली ही गास्टली दिखता है। कुछ एंशिएंट pokemon तो दिखा दो चचा, जिसके लिए हम यहाँ पे आए हैं। यहाँ पे जियो डूड लुढ़क रहा है भाई। ये जियो डूड, गास्टली, ये सारे बहुत कॉमन है, इनको मिल, इनका मिलना ऐसा कोई खास बात तो है नहीं, ऐसे ही मिल जाओ। चलते फिरते दौड़ते भागते हर जगह यही दिखते हैं। एंशिएंट सिटी में पहली बार मेरे को इतना मजा आ रहा है कि मैं बयान नहीं कर सकता, बिना किसी वार्डन के, बिना किसी रोक टोक के मैं ऐसे ही घूम रहा हूँ एंशिएंट सिटी पे। एक काला वाला चूहा मिल गया, लेकिन रैटेटा को नहीं पकड़ूंगा मैं। लेकिन ये काला क्यों है? ये रेयर है क्या? पता नहीं।
क्योंकि मैंने देखे तो हैं, ऐसे काले वाला आज पहली बार देख रहा हूँ ऐसा तो नहीं है, इसको मैंने पहले भी देखा है काले वाले चूहे को। ये कौन है भाई? ये डिगलेट। डिगलेट भी रेयर pokemon नहीं है, डिगलेट भी मिल जाते हैं। शर्ट्स ले लेंगे क्योंकि शर्ट से मुझे पता है एक पोकेबॉल बनता है। यार कोई तो रेयर वाला pokemon मिल जाए, या फिर मैंने जो पकड़ा है वो रेयर है, समझ में नहीं आ रहा मेरे को। दिख तो नहीं रहा कोई एंशिएंट वाला कुछ अनोखा सा जिसको देख के मेरी एकदम बोलती बंद हो जाए ऐसा कुछ, या फिर मेरे को रुकना पड़ेगा, वेट करना पड़ेगा, स्पॉन होने का इंतजार करना पड़ेगा उन लोगों का। जब तक pokemon नहीं मिला तब तक मेरे को डायमंड तो मिल रहे हैं एक एक करके, एटलीस्ट डायमंड से कोई बॉल बनता है कि नहीं पता नहीं, बट डायमंड मिल तो रहा है मुझे। अरे एक और मिल गया। मतलब समस्या ये है कौन से कौन से pokemon एंशिएंट है, रेयर है, ये भी मेरे को अच्छी तरीके से नहीं पता। कुछ कुछ के नाम पता है लेकिन स-, ज्यादातर के नाम नहीं पता है। तो ये भी एक समस्या है जिसका मेरे को समाधान करना है। थोड़ा और एक्सप्लोर करते हैं, रुकते हैं, देखते हैं अगर कोई स्पॉन हो गया तो अच्छी बात है। मुझे लगता है कि यहाँ पे थोड़ा टाइम स्पेंड करेगा तभी जाके एंशिएंट pokemon स्पॉन होगा। टाइम नहीं स्पेंड करेंगे तो नहीं स्पॉन होने वाला, नहीं तो बस ये क्लोबैट, गासली, ये सब चूहे वूहे यही दिखने वाले हैं। तो गाइस मैं अभी मेरे हीलिंग स्टेशन के पास आ चुका हूँ, तो मैं चाहता हूँ कि अपने pokemon को हील कर लूँ। एंशिएंट pokemon है ना भाई, इतनी जल्दी हाथ में नहीं आने वाला। कोई यहाँ पे कुछ pokemon दिखा मेरे को, ये कौन सा pokemon है? इसका नाम है लाउडरेड। लाउडरेड ये, ये, ये कौन सा pokemon है? रेयर pokemon है क्या? यार मेरे को लग रहा है ना मेरे को गूगल खोल के बैठना पड़ेगा। एटलीस्ट ये बात तो सही है कि हमको दूसरे pokemon भी दिखने धीरे धीरे स्टार्ट हो चुके हैं। मैं सोच रहा हूँ इसको पकड़ू कि ना पकड़ू। तो मैंने लाउडरेड को नहीं पकड़ा, मुझे वो pokemon इतना खास पसंद नहीं आया और लगा भी नहीं इतना खास, तो इसलिए मैंने उसको छोड़ दिया, नहीं पकड़ा है। तो अगर मैंने नहीं पकड़ के गलती कर दिया तो मेरे को कमेंट में जरूर बताना। हाँ गाइस अभी तक एटलीस्ट आधा घंटे से ऊपर हो चुका है, मैं यहाँ पे घूमे जा रहा हूँ। ले अरे यहाँ पे कुछ दिखा, ये कौन सा pokemon है? ये वो जो लाउड रेड pokemon था ना, इसी pokemon का इवॉल्व वर्जन था वो। तो इसको तो मैं नहीं पकड़ने वाला क्योंकि मैंने गूगल किया था तो मैंने देख लिया गूगल में। देखो एक ही जगह पे कितने गासली, एक वहाँ, एक वहाँ, एक वहाँ। तक मेरे को एंशिएंट pokemon नहीं मिलता तब तक एक काम करते हैं, हमारे नए pokemon को इससे ट्राई आउट करते हैं। तो इसके साथ फाइट करते हैं, हम इसके ऊपर फेरी विंड का अटैक मारते हैं, काफी दमदार अटैक था। इसके बाद मैं इसके ऊपर एकदम से बाइट अटैक मारूंगा, जो इसका काफी अच्छा अटैक है। भाई ये दमदार pokemon है, ऐसा लाइक बुरा नहीं है। चलो ये वाले pokemon से भी लड़ा के देखते हैं। इसके ऊपर भी हम पहले सकर पंच का इस्तेमाल करेंगे इस बार, लेकिन सकर पंच इसके ऊपर कोई काम नहीं किया तो इसके ऊपर हम फेंट अटैक का इस्तेमाल करते हैं। भाई क्या तगड़ा डैमेज दिया इसको, मतलब मेरे pokemon को डैमेज हुआ, मेरा pokemon तो खुद ही फेंट हो गया। इसके ऊपर मैं सोच रहा हूँ साइडक को बुलाते हैं, साइडक को बुला के इसके ऊपर कंफ्यूजन अटैक कर। भाई साइडक का एक कंफ्यूजन अटैक खत्म, टाटा बाय बाय। साइडक को पॉइंट्स देखो 2700 पॉइंट्स मिले हैं साइडक को, सारे मिलके मेरे साथ बोलो अपना साइडक ओपी, बाकी सब टोपी। गाइस अभी तक बहुत टाइम हो चुका है, बहुत टाइम गुजर चुका है। बीच में मैं खाना खाने भी चला गया था एफके छोड़ के, तो मेरे को लगा था कि एफके से आने के बाद मेरे को थोड़े अच्छे pokemon दिखने को मिल जाएंगे, लेकिन मेरे को कुछ ऐसा दिखा नहीं अभी तक। अभी मैं ढूंढ रहा हूँ, देखते हैं कुछ मिल जाए। एक सेकंड, यहाँ पे ये वाला बड़ा सा pokemon दिख रहा है मेरे को, ये कौन सा pokemon है?
ये इसका नाम है गोलार्क, इसका नाम है गोलर्क, गोलर्क pokemon. ये कौन सा pokemon है मुझे नहीं पता, ये रेयर pokemon की एंशिएंट pokemon है ये भी मुझे नहीं पता। मैं इसके लिए charidar को बुलाना चाहूंगा क्योंकि ये 41 लेवल का pokemon है और charidar मेरा 42 लेवल का है, तो होपफुली charidar इसको टक्कर दे पाएगा। पता नहीं कैसा pokemon है। तो इसके ऊपर मैं फ्लेम थ्रोअर का इस्तेमाल करता हूँ जिससे कि इसको काफी सारा डैमेज पड़ा है, लेकिन charidar से अगर ये मर गया तो दिक्कत हो जाएगा। एक काम करते हैं, हम विनेसौर को बुलाते हैं। विनेसौर को मैं बुलाता हूँ और विनेसौर को मैं करता हूँ विनेसौर का वाइन व्हिप से अटैक, और काफी ज्यादा तगड़ा डैमेज हुआ है इसको और ये आठ परसेंट पे आ चुका है। तो मैं एक काम कर सकता हूँ, मैं इसको अब कैच कर सकता हूँ। मैं इसको ग्रेट बॉल से कैच करने की कोशिश करता हूँ क्योंकि ये बहुत बड़ा pokemon है तो नॉर्मल बॉल में नहीं आने वाला। आजा भाई, आजा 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 आजा। वो कैच आउट हो गया। ये party full Golurk has been added to your PC. तो गाइज हमने दो दो pokemon पकड़ चुके हैं एंशिएंट सिटी से। एक तो था ये माविल और एक था ये गोलार्क जो जिसको हमने अभी अभी पकड़ा है, जस्ट अभी अभी। और अभी मैं चाहता हूं कि हम फटाफट से घर जाएं क्योंकि मैं ये जो pokemon मेरे को मिला है ये मेरे पीसी में ऐड हुआ है, क्योंकि आप देख सकते हो मेरे यहाँ पे साइड के सारे pokemon के स्लॉट फुल है। तो जो भी मैं पकड़ता हूँ वो अभी मेरे पीसी में जा रहा है डायरेक्टली। तो फटाफट मेरे को अपने विलेज में जाना है। बाहर में एक विलेज है जहाँ पे मैंने वेस्टर्न ऑलरेडी सेट करके आया हूँ, तो मैं उस विलेज पे चलता हूँ। तो गाइस इस वीडियो का लाइक गोल में लगता हूँ चालीस लाइक का। मुझे पता है कि आप सब लोग कर दोगे, तो प्लीज फटाफट से चालीस लाइक करा दो और कमेंट में जरूर बताना कि वीडियो आपको कैसा लग रहा है, ये सीरीज आपको कैसा लग रहा है। इसका एक प्लेलिस्ट भी मैं बना के दे रहा हूँ, तो आप कभी भी जाके इस प्लेलिस्ट को देख सकते हो एंड इसमें आपके सारे के सारे एपिसोड आपको मिल जाएंगे। तो होम स्वीट होम। तो गाइज हम आ चुके हैं हमारे घर वापस। अब देखते हैं पीसी में चेक करते हैं कि कौन सा pokemon हमने पकड़ा है। ओके, तो ये हमारा इकतालीस लेवल का pokemon और ये हमारा ये वाला pokemon. और इसको खोलते हैं, इसमें दिखा रहा है ये है ground and ghost type Pokemon. अच्छा, ground and ghost type Pokemon है, ठीक है। इसके पास कौन से कौन से मूव है? इसके पास Hemi slam, shadow ball, mega punch, magni magnitude, ये सारे मूव्स हैं इसके पास। और क्या मूव्स हैं इसके? अरे बाप रे, अरे बाप रे, कितने सारे मूव्स हैं भाई। चलो ये सारे हमने अटैक्स इसके कंबाइंड कर लिए हैं। कुछ लाइक कुछ गोस्ट टाइप अटैक्स रखे हैं और कुछ rock type ground type attack रखे हैं। अब देखते हैं इसको टेस्ट करके। में मिला है मेरे को 43 लेवल का, इसके साथ लड़ा के देखते हैं। ये इसका साइज कुछ ज्यादा ही बड़ा है, इतने बड़े pokemon को हैंडल करना भी मुश्किल होता है। चलो इसके ऊपर भी हम एक पंच का इस्तेमाल करते हैं और इसको भी तगड़ा डैमेज पड़ा भाई पंच से। अब इसके ऊपर मैं शैडो बॉल इस्तेमाल करता हूँ। शैडो बॉल से तो प्राइम एकदम खत्म हो गया भाई। बहुत तगड़ा अटैक है इसके पास। ये तो जॉर्ड pokemon है भाई, ये क्या पकड़ लिया मैंने। ये एक मिला, इसका है थर्टी थ्री लेवल। चलो इसी से लड़ाते हैं। और अब हम इसके ऊपर इस्तेमाल करेंगे हमारा ये horse power, high horse power इस्तेमाल करते हैं। भाई ये भी खतरनाक अटैक है, हाई हॉर्स पावर से भी मर गया। एक हाई हॉर्स पावर से भी भाई पूरा पूरा खत्म, कहानी खत्म। एक चीज देखो, ये आयरन गोलेम से कितना लंबा है, आयरन गोलेम से भी कितना लंबा है भाई, बीस्ट pokemon. अरे मेरे को यहाँ पे 47 लेवल का टूरोस मिल गया, टूरोस से भी फाइट कराते हैं क्योंकि टूरोस भी ग्राउंड टाइप pokemon है और ये भी ग्राउंड टाइप pokemon है। तो मैं सोच रहा हूँ इसको एक बार फाइट करा के देखते हैं कि कौन जीतता है इन दोनों में से। अब इसका हेल्थ थोड़ा सा लो है, लेकिन फिर भी मैं इसके टूरस के ऊपर मैं फोकस पंच का इस्तेमाल करूंगा। <laughs> ओ भाई टूरस का हालत बहुत ज्यादा खराब। इसके ऊपर मैं लास्ट मैं सोचता हूँ कि एक बार ये फिर से इस्तेमाल करूँ स्टॉम्पिंग वाला, और स्टॉम्पिंग वाला अटैक से ही टूरस का खात्मा हो चुका है। Three thousand four hundred ninety six experience मिल चुका है हमारे भाई को। तो गाइस मैं पोकेडेक्स खोल के चेक कर रहा था कि कौन कौन से pokemon मेरे पास है, कितने टाइप के pokemon है। तो जब मैंने इस pokemon के ऊपर क्लिक किया ना, मेरे को यहाँ पे एक स्टार दिख रहा है जो किसी और दूसरे के पास नहीं दिख रहा है। ये स्टार किस लिए है यहाँ पे मुझे नहीं पता, तो मुझे जरूर बताना कि ये स्टार क्यों है यहाँ पे। ये मुझे ये तो पता चल चुका है कि ये रेयर pokemon है और एंशिएंट pokemon भी है जिसको मैंने पकड़ लिया है, लेकिन वो स्टार क्यों है वहां पे मेरे को कॉमेंट पे जरूर बताना तुम लोग। एस केचप बना ही हूँ।
क्या बोला तूने?
हाँ तुम लोगों ने सही सुना, मैंने एस केचप ही बोला, क्योंकि एस केचम जो ओरिजिनल वाला था उसके पास तो बहुत सारे pokemon थे और बहुत अच्छे अच्छे pokemon थे, और जो सबसे फेमस pokemon थे जैसे बल्बासौर हो गया, स्क्वर्टल हो गया, pikachu हो गया और उसके साथ charmender हो गया। ये चार Pokemon most the famous Pokemon थे उसके पास। हर समय हर एक चीज में उसके साथ होता था, पास होता था। तो मेरे पास उन दोनों में से दो चीजें तो है, एक बल्बासौर था जिसको हमने वेनेसौर में कर लिया और एक charmender था जिसको हमने चारिज़ार्ड में कन्वर्ट कर लिया। लेकिन अभी तक मेरे पास स्क्वर्टल नहीं है, pikachu नहीं है। तो मैं सोच रहा हूँ कि मैं एक स्क्वर्टल को पकड़ूं, क्योंकि वाटर टाइप pokemon में मेरे पास बस साइडैक है और के अलावा कुछ नहीं है। तो मैं चाहता हूँ कि मैं एक वाटर टाइप pokemon भी पकड़ूं। मैं होपिंग करता हूँ कि मैं एक स्क्वर्टल को पकड़ूं। रिवर पे नजर रखते हुए चलेंगे इधर उधर, क्योंकि यहाँ पे रिवर है, दूसरे जहाँ पे मेरा होम है वहां पे वो रिवर कुछ ज्यादा ही बड़ा है। वो देखो, वो ये देखो, यहाँ से देखो स्क्वर्टल की तरह दिख रहा है, वो देख के खुश हो गया था मैं। लाइक ये बात मिल गया मेरे को स्क्वर्टल, मचौक मिल गया, मचौक। मैं गुलार्क से मचौक को लड़वाना चाहता हूँ, तो चलो इसको फाइट कराते हैं। इसके ऊपर मैं पंच का इस्तेमाल करता हूँ। भाई एक पंच, सिंगल पंच से मचौक खत्म। अंदर आजा भाई गुलार। क्या मेरे को एक बोट बना लेनी चाहिए? मुझे अभी वही लग रहा है। काम करता हूँ, एक बोट बना लेता हूँ फटाफट। अब बोट की मदद से ढूंढेंगे हम स्क्वर्टल को। मैंने सर्च करके तो देखा कि नदी में मिलेगा ज्यादा, समुंदर में मिलने के चांसेस कम है। समुंदर में गैराडोस वगैरह मिल सकते हैं ज्यादा, नदी में भी गैराडोस मिलेगा, ऐसा नहीं है कि नदी में गैराडोस नहीं मिलेगा, गैराडोस नदी में भी मिलेगा, लेकिन समुद्र में मिलने के चांसेस गैराडोस का ज्यादा है। ऐसे मैं एक चीज देख रहा था कि मैं अगर पैदल चलूँ ना तो ज्यादा pokemon स्पॉन होते हैं। ऐसे अगर मैं बोट वगैरह या फिर किसी राइड का सहारा लेके मैं चलता हूँ, pokemon स्पॉन बहुत कम होते हैं। मुझे लगता है बोट से नहीं चलना चाहिए, मुझे ऐसे एक्सप्लोर ही करता रहना चाहिए। एक पल के लिए इसको देख के तो लगा था मेरे को स्क्वर्टल मिल गया, ऊपर ऐसे खड़ा था, लेकिन फिर देखा नहीं नहीं ये तो स्क्वर्टल तो नहीं है। मैं रिवर किनारे किनारे बहुत दूर आ गया। देखो सामने मेरे को एक दूसरा विलेज भी दिख रहा है। मचौक को बार बार देख के मेरे को स्क्वर्टल की वो आ रही है, यही स्क्वर्टल है, यही स्क्वर्टल है। बार बार ये पानी से उतर इधर उधर से पानी से निकल के आ रहा है तो मेरे को दिख रहा है कि मेरे को लग रहा है स्क्वर्टल है। अरे ये कौन सा pokemon है? सी डॉट। ये बायोम काफी प्यारा लग रहा है रे। स्प्रूस का ये रेड कलर का पेड़ और ग्रीन कलर का पेड़ का कॉम्बिनेशन काफी सही लग रहा है। नदी के ऊपर नजर रखना पड़ेगा ब्रो।
नहीं तो स्क्वाटल हाथ से निकल सकता है मेरे को। तो बी ड्रिल भाई कैसा दिख रहा है इसके हाथ में ड्रिल मशीन, खोद डालेगा पूरा। चलो चलते हैं स्क्वाटल को ढूँढने की जर्नी फिर से शुरुआत करते हैं। ओए भाई किस लेवल का स्क्वाटल दिख गया, पानी के अंदर तैर रहा है। मेरे को लगा था ये, अरे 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 भाग रहा है भाग रहा है, रुक, रुको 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 रुको, भागो मत। एक सेकंड, मेरे को ऊपर जाना पड़ेगा, नहीं तो मेरा ब्रेक खत्म हो जाएगा। नहीं तो इसके ऊपर मैं इसका कौन सा अटैक करूँ, इसके ऊपर मैं वाइट अटैक करता हूँ, क्योंकि स्क्वाटल इक्कीस लेवल का, ये सत्ताईस का, इसीलिए मैं इसके उतारा, क्योंकि नहीं तो मेरे बाकी pokemon तो स्क्वाटल से काफी ताकतवर है, मर जाएगा स्क्वाटल। काफी डैमेज हो चुका है स्क्वाटल। मैं एक बार कैच करने का कोशिश करता हूँ। मेरे पास वाटर वाली बॉल है तो मैं वाटर वाली बॉल का इस्तेमाल करता हूँ। होपफुली कैच हो जाएगा। कैच हो जाए तो बड़ा अच्छा होगा। मैं इस पे बैठ के देखता हूँ। उस कैच हो गया भाई, क्वार्टल कैच हो गया। ये सामने आगे वाले विलेज में चलते हैं, आगे वाले विलेज से हम आ, अपने होम विलेज में चलते हैं और वहां पे जाके मैं क्वार्टल को देखता हूँ। तो फिर से मैं वापस आ चुका हूँ मेरे होम विलेज पे, वेस्टोन से, रिवर सवाना वाली विलेज से। तो एक बार पीसी पे चलते हैं, देखते हैं अपने स्क्वाटल को। बोट को मैं यहाँ पे रख देता हूँ, बोट को लेके जाने की जरूरत नहीं है। और ये हमारा स्क्वाटल ऐड हो चुका है हमारे पास। मैं अब साइडक को यहाँ पे रख के स्क्वाटल को लेता हूँ। चलो अब चलते हैं बाहर और देखते हैं स्क्वाटल के पास कौन से कौन से मूव है, कौन से कौन से पावर्स हैं। व्हाट? भाई ये क्या है? जिंजर लेवल 41 और ये डिगलेट। भाई ये दोनों मेरे इस बोट पे बैठ गए हैं। एक सेकंड भाई, ये जिंजर बहुत अच्छा pokemon है, मुझे पता है इस, इसके अच्छे अटैक्स बहुत अच्छे हैं। जिंजर को पकड़ेंगे गाइस, जिंजर को पकड़ेंगे, जिंजर को नहीं छोड़ेंगे, जिंजर को फाइट करेंगे, जिंजर के ऊपर एक हॉर्न अटैक करेंगे जिसका जिंजर के ऊपर कोई फायदा नहीं हुआ। एश्योरेंस का इस्तेमाल करते हैं, एश्योरेंस इसको डैमेज पड़ा, एक और बार एश्योरेंस करते हैं। भाई एकदम बहुत लो हो चुका है, अब इसको कैच करते हैं। मैं जिंजर को पकड़ता हूँ इस वाली बॉल पे, ग्रीन वाली बॉल पे पकड़ते हैं इसको। होपफुली जिंजर पकड़ में आ जाए। भाई ये वाला pokemon अच्छा है भाई, नहीं निकल गया। एक और बॉल इस्तेमाल करते हैं। आजा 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 आजा। चलो लास्ट एक रेड बॉल ट्राई करते हैं। भाई इसका कैच रेट इतना बढ़िया है, जेंजर नहीं आ रहा भाई इसके अंदर। भाई फाइनली जेंजर आ गया। सो गाइस आज हमने काफी सारे पोकेमॉन्स पकड़ चुके हैं, देख सकते हो हमने आज कितने सारे pokemon पकड़ लिया है। इसी के साथ हम आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं और हमारे नेक्स्ट वीडियो में हम स्क्वाडल को इवॉल्व करेंगे, जेंजर के पावर्स चेक करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में और भी ज्यादा मजे होने वाले हैं। और इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना एंड हो सके तो शेयर करके भाई को थोड़ा सपोर्ट भी कर दो। मिलते हैं आप सब लोगों से हमारे नेक्स्ट वीडियो में। See you guys, see you soon.